L P C B T two and Bihar State Power Holding Corporation Limited का वीडियो है, जिसमें टॉपिक नंबर पंद्रह या वीडियो नंबर पंद्रह है और जिसमें हम बात करने वाले हैं रजिस्टर का और रजिस्टर में टाइप, colour coding या you are हो सकता है और उसके साथ हम human body पे क्या प्रभाव पड़ता है और कितनी करंट पे क्या असर पड़ता है वो टॉपिक है यहाँ पे। तो सबसे पहले हम मानव का रेजिस्टेंस क्या होता है ह्यूमन का, तो यहाँ पे थ्री कंडीशन दिया हुआ है। पहले गिल्ला है और दूसरी कंडीशन में मीडियम है और तीसरा सूखा ड्राई है। तो तीनों कंडीशन में अलग अलग रेजिस्टेंस होता है। तो पहला कंडीशन जब गीला होता है या वेट कह सकते हैं, उस कंडीशन में ह्यूमन की रेजिस्टेंस मैक्सिमम एक हज़ार ओम होता है। तो ध्यान दीजिएगा, ये भी प्रश्न आता है। मीडियम कंडीशन होता है तो ये एक हज़ार बढ़ के पाँच हज़ार तक हो जाता है और नॉर्मल आता है तो उस कंडीशन में ये रेजिस्टेंस एक लाख ओम हो जाता है। सत्तर हज़ार से एक लाख होता है, लेकिन जनरली एक लाख बोला जाता है। और इस कंडीशन में रेजिस्टेंस का यहाँ देखेंगे तो रेजिस्टेंस सबसे पहले हम जानेंगे। तो resistance R equal to V बराबर डिवाइडेड बाई I होता है और जितना ज़्यादा वोल्टेज बढ़ेगा उतना ही रेजिस्टेंस की मान कम होगा, लेकिन एक्चुअल जो मानव शरीर पे प्रभाव पड़ता है वो करंट से पड़ता है। तो आई को डिनोट करेंगे तो V divided by are, तो यहाँ V divided by are करेंगे तो रेजिस्टेंस आपका जितना ज़्यादा होगा उतना करंट कम होगा। तो एग्जाम्पल के लिए कह रहे हैं कि दो सौ बीस वोल्ट पे आपने कंडीशन एक ले लेते हैं और एक हज़ार एम पी गीला है, पूरा वेट शरीर गीला है, उस समय मानव शरीर से करंट गुजरने की कैपेसिटी कितनी होगी, जीरो पॉइंट टू। और कहते हैं कि आपको पता होना चाहिए दो सौ मिली एम्पियर करंट काफ़ी है किसी भी सजीव प्राणी के लिए डेढ़ तक पहुंचाने के लिए। तो ये उस लेवल पे आ जाता है। तो कई लोग कहते हैं बरसात में करंट ज़्यादा लगती है, सेम कंडीशन यहाँ पे है। और उसके बाद अगर कहें मीडियम में कहें तो पाँच हज़ार ओम है। तो मीडियम के बारे में सबसे पहले हमें देखना होगा कि उस कंडीशन में रेंज क्या आएगा। तो इसको कैलकुलेट आप करेंगे तो ये zero point zero four ampere आएगा। तो इस कंडीशन में तेजी से झटका लगता है, यानी शॉक तेज हो जाता है, लेकिन आपके शरीर पे ज़्यादा नुकसान इसका नहीं होता। और जब आप ड्राई हैं यानी सूखा हुआ कंडीशन है, वहाँ पे करंट लगने की कैपेसिटी और कम हो जाती है, क्योंकि यहाँ जीरो पॉइंट zero zero two ampere current केवल फ्लो फ्लो कर सकता है। तो इस कंडीशन को देखते हुए आप समझ सकते हैं, ऐसे ही वोल्टेज अगर दो सौ बीस से बढ़कर पाँच सौ हो गया या एक हज़ार हो गया तो करंट इसी रेशियो में बढ़ता हुआ चला जाएगा, जिससे मानव का नुकसान बढ़ते जाता है। और कई बार कहते हैं हाई टेंशन लाइन में आदमी या रेलवे के ओएचई लाइन में बहुत मुश्किल होता है, वहाँ पे उसका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड भी बनता है। तो ये पोजीशन को आपको अवॉइड करना है। तो चलिए यहाँ पे बेसिक में बात करते हैं, रजिस्टर होता क्या है। तो रजिस्टर यहाँ दो टाइप का है। सबसे पहले एक लीनियर रजिस्टर है और दूसरा नॉन लीनियर है। तो लीनियर रजिस्टर ऐसा रजिस्टेंस होता है जो हर टेम्परेचर पे उसकी प्रॉपर्टी नहीं चेंज होती, और नॉन लीनियर होता है जिसको आरेख बोलते हैं। कई लोग हिंदी पढ़ते होंगे तो इसे आरेख रजिस्टर बोलते हैं। और आरेख का ऐसा होता है टेम्परेचर के साथ इसकी वेरिएबल, इसकी रेजिस्टेंस चेंज होते रहता है। लीनियर में भी बात करेंगे तो दो टाइप के रजिस्टर है। पहला कार्बन है, और कार्बन टाइप के रजिस्टर ही मैक्सिमम यूज किया जाता है, और क्योंकि इसकी स्टेबिलिटी सबसे ज़्यादा होती है। और इसमें तीन चीज़ों का यूज किया जाता है। पहला है कार्बन, दूसरा आपका इसमें ग्रेफाइट, ध्यान दीजिएगा कई बार पूछ दिया जाता है ये भी कंपोजिशन, और थर्ड इसमें यूज होता है क्ले मिट्टी, जिसको क्ले या चिकनी मिट्टी कहते हैं, इस टाइप के यूज होता है। उसके बाद दूसरा वायर वाइंड रजिस्टर है। तो वायर वाइंड रजिस्टर में कह सकते हैं किसी प्लास्टिक या आयरन के बोबिन पे एक वायर को लपेट दिया जाता है और इसको भी वेरिएबल या फिक्स किया जा सकता है। तो इस टाइप के रजिस्टर को वायर वाइंड रजिस्टर कहते हैं। और नॉन लीनियर में बात करेंगे तो सबसे पहला आपका है थर्मिस्टर। तो थर्मिस्टर आप जानते ही होंगे, negative temperature constant, negative N T C होता है थर्मिस्टर का। यानी थर्मिस्टर के बारे में अगर आपसे एक भी सवाल पूछा जाए तो अगर कम टेम्परेचर है उस समय इसका रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा होता है और टेम्परेचर बढ़ने के साथ इसका रेजिस्टेंस कम हो जाता है, इसलिए इसे आरेख रजिस्टर या नॉन लीनियर भी कहा जाता है। लेकिन इसमें दूसरा एक वी डी आर है। तो वी डी आर के बारे में आपने सुना होगा, वोल्टेज डिपेंडेंट रजिस्टर। We से होता है वोल्टेज, डी से डिपेंडेंट और आर से रजिस्टर। ये एक्चुअली टी वी के गेन वगैरह में यूज किया जाता है, कई जगह ऑटोमेटिक वोल्टेज गेन में भी किया जाता है और पावर सप्लाई में भी यूज किया जाता है, इसलिए इसे वी डी आर कहा जाता है। ये एम्पलीफिकेशन करता है, यानी आवर्धन करता है या बढ़ाता है कह सकते हैं। उसके बाद हमारा दूसरा टॉपिक यहाँ था कंपोजि कार्बन कंपोजिशन रजिस्टर और वायर वाइंड रजिस्टर में कैसे अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट टाइप के प्रॉपर्टी है और कैसे पता करेंगे। तो इसमें सबसे पहले आपको वैल्यू से आना है। इसकी वैल्यू हम अगर पता करना चाहें तो सबसे पहले होता है कार्बन रजिस्टर एक के दसवें भाग यानी पॉइंट वन ओम से लेके तीस ओम या कई जगह का तीस मेगा ओम तक की वैल्यू में बनाया जाता है। और इसकी कैपेसिटी मतलब बहुत ज़्यादा होती है। और अगर कह सकते हैं वायर वाउंड का तो एक से लेके एक ओम बहुत कम कैपेसिटी पर टर्न के हिसाब से इसकी वैल्यू होती है, यानी इसकी रेंज बहुत ज़्यादा होती है कार्बन की, और वायर वाले छोटे छोटे रेजिस्टेंस के लिए बनाए जाते हैं। उसके बाद रेजिस्टेंस में बात करेंगे तो रेजिस्टेंस इस पे colour coding द्वारा पता करना होता है। यही आपका मेन टॉपिक है, colour coding से ही रेजिस्टेंस पता कर सकते हैं कार्बन रजिस्टर में। और जहां भी colour coding की बात होगी तो ध्यान दीजिएगा, इसे हाईलाइट कर लीजिए। colour coding की बात हो रही है तो वो किस टाइप का रजिस्टर है, कर, कार्बन कंपोजिशन का। अगर वायर वाइंड है तो इसमें वैल्यू लिखा हुआ रहेगा, one ohm, one point five ohm ऐसा लिखा होता है, इसमें कोडिंग की आवश्यकता नहीं होती। और पावर रेटिंग की बात करेंगे तो कार्बन कंपोजिशन की पावर हैंडलिंग बहुत कम होती है, तो इसे कह सकते हैं वन बटा टेन से टू वाट, टू वाट से ज़्यादा इसको यूज नहीं किया जा सकता क्योंकि मेटल की प्रॉपर्टी डिस्ट्रॉय हो जाएगी। और अगर आप बात करना चाहेंगे वायर वाइंड की तो ये इसकी कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होती है, पाँच से बीस वाट तक यूज हो सकता है, फाइव से ट्वेंटी वाट की इसकी कैपेसिटी होती है, तो इससे भी आपको आइडेंटिफाई हो जाएगा। उसके बाद यूज के बारे में बात करेंगे तो रियोस्टेट में यूज करते हैं कार्बन रेजिस्टर को, कंट्रोल सर्किट में यूज होता है, और जहां करंट की वैल्यू कंट्रोल करना होता है वहां पे भी यूज होता है। और उसके बाद अगर वायर वाइंड की बात करेंगे तो ये वोल्टेज डिवाइडर, पोटेंशियलोमीटर आपने सुना होगा, वोल्टेज डिवाइडर और पोटेंशियलोमीटर वेरिंग करंट, करंट आप डिफरेंट टाइप के यूज करना चाहते हैं तो वेरिएबल करंट में ये यूज होता है। उसके बाद अब colour coding की बात करेंगे तो colour coding में आपने देख रखा है कोई भी रजिस्टर होगा तो इस टाइप का रजिस्टर होता है जिसमें बैंड की संख्या देखिए अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट बैंड होता है। ये आपका लीड है जहां से सप्लाई लेना या देना, यहाँ से आप जोड़ सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं फर्स्ट, सेकंड, third and fourth. और ये केवल जहाँ पे colour coding की बात होगी तो ध्यान दीजिएगा कार्बन रजिस्टर है, कार्बन रेजिस्टेंस की बात ही होगी केवल। और इस कलर, इस बैंड के द्वारा ही हम सारी चीज़ें को ज्ञात करते हैं इसकी वैल्यू क्या है। तो फर्स्ट एंड सेकंड आपका फैक्टर होता है पहला और दूसरा, तीसरा आपका मल्टीप्लायर होता है और चौथा टॉलरेंस होता है। टॉलरेंस के बारे में आपने सुना होगा और टॉलरेंस से ही बहुत सारे प्रश्न आपको मिल जाते हैं। तो ये टॉपिक है और इसमें colour coding को हमने ज्ञात करना होता है, तो इसको हम ज्ञात करते हैं बीबी रॉय। ध्यान दीजिएगा एक शॉर्टकट है बीबी रॉय। इसके बाद वेरी गुड, वेरी गुड की बात अगर बात करेंगे B B Roy Great Britain, sorry यहाँ G G Great Britain very good worker. तो ये सारे कलर का कोड है। तो बी से बोलते हैं ब्राउन, उसके बाद दूसरा बी, पहला बी सॉरी ब्लैक है, दूसरा भी आपका ब्राउन है, तीसरा आर से रेड होता है, ओ से ऑरेंज होता है, वाई से येलो है, उसके बाद जी से आपका यहाँ पे ग्रीन है, हरा कह सकते हैं, और अगला बी से ब्लू है जिसे नीला कह सकते हैं, अगला बी से वायलेट है जिसको बैगनी कह सकते हैं, अगला जी से ग्रे है, और फाइनली जो डब्लू है वो उजला वाइट का है। तो ये कोडिंग है, इसको इस कोडिंग को यूज करके सारी रेजिस्टेंस की वैल्यू ज्ञात करनी होती है। अगर इसे अगर जानना चाहें तो सबसे पहले यहाँ मैं यहाँ लिख देता हूँ। सबसे पहले आपका बी बी है यानी ब्लैक कह सकते हैं, और ब्लैक में आपका फर्स्ट कंडीशन में इसकी वैल्यू जीरो होती है फर्स्ट एंड सेकंड बैंड के लिए, और इसकी मल्टीप्लायर में वैल्यू वन होती है या वन पॉइंट जीरो भी कह सकते हैं, और इसकी टॉलरेंस में यूज नहीं किया जाता है। उसके बाद अगर दूसरे बी की बात करेंगे तो ब्राउन है, ब्राउन मतलब भूरा भी है, तो ब्राउन का मतलब यहाँ पे फर्स्ट और सेकंड बैंड में वन है, मल्टीप्लायर में इसकी वैल्यू टेन होती है और टॉलरेंस में यूज नहीं होता। उसके बाद तीसरा आपका आर रेड था और रेड में यहाँ पे टू होता है, और यहाँ कह सकते हैं वैल्यू हंड्रेड होगा और इसका भी टॉलरेंस नहीं होता। उसके बाद अगला वैल्यू ऑरेंज है जिसे वो से डिनोट करेंगे, इसकी वैल्यू यहाँ पे फिगर में थ्री आती है, और इसे अगर डिनोट करना चाहेंगे तो टेन के पावर थ्री, या अगर आप लिखना चाहें तो इसे हजार भी लिख सकते हैं।
उसके बाद अगला वैल्यू इसमें कहें तो येलो आता है, वाई से येलो यानी पीला, और इसकी वैल्यू चार होती है और यहाँ टेन के पावर चार के साथ अगर कहें तो टेन के पावर भी फोर हो जाएगा। उसके बाद येलो के बाद अगला हमारे पास कलर था ग्रीन यानी हरा, तो हरा का वैल्यू पाँच होता है और यहाँ टेन के पावर फाइव रहेगा। जिस बैंड में रहेगा उसी बैंड के अनुसार से इसे यूज कर लेंगे। और हरा के बाद अगला वैल्यू था ब्लू, जिसे बी से ही डिनोट था ब्लू, और ब्लू को यहाँ पे सिक्स से भी डिनोट करते हैं और ब्लू में टेन के पावर सिक्स हो जाएगा। और इसे भी टॉलरेंस में कोई वैल्यू नहीं है। इसके बाद वायलेट, बैगनी, और बैगनी का वैल्यू होता है सेवन और मल्टीप्लायर होता है टेन के पावर सेवन। उसके बाद अगला वैल्यू है ग्रे, और ग्रे में वैल्यू है एट और इसे कह सकते हैं टेन के पावर एट। और लास्ट बिन में टॉलरेंस सारे में नहीं होता है, टॉलरेंस केवल तीन ही कलर का होता है, वो मैं अभी बताने वाला हूँ। और अंतिम इसमें है वाइट, वाइट कहें तो इसका वैल्यू होता है नाइन और टेन के पावर नाइन। उसके बाद हमारे पास टॉलरेंस की बात करेंगे तो टॉलरेंस पहला होता है सिल्वर, और ये केवल फोर्थ बैंड में ही होता है, ध्यान दीजिएगा फोर्थ में होता है सिल्वर कलर, और इसकी टॉलरेंस वैल्यू होती है। और दूसरा बिंदु है आपका गोल्ड, जिसको सुनहरी बोलते हैं या सोना की कलर का बोलते हैं, जिसकी वैल्यू होती है पाँच परसेंट। और तीसरी एक कलर होती है नो कलर, कोई भी कलर नहीं दिया हुआ है किसी में फोर्थ बैंड में, तो उसकी टॉलरेंस होती है बीस परसेंट। और ध्यान दीजिए ये बीस और दस परसेंट जो है ये पॉजिटिव में भी, प्लस में भी, माइनस में भी, यानी ऊपर नीचे दोनों साइड में। अगर एक एग्जाम्पल यहाँ पे लेंगे हम आगे में, तो यहाँ पे एग्जाम्पल हम ले रहे हैं पहले प्रश्न का। अगर दो सौ बीस ओम का रजिस्टर है जिसकी फोर्थ बैंड में प्रिंटेड गोल्ड है, गोल्ड है यानी सुनहरी है, तो इसकी वैल्यू क्या होगी, सुनहरी, तो इसकी टॉलरेंस वैल्यू क्या है, तो ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले टॉलरेंस की बात करेंगे तो सुनहरी को कितना हमने लिखा था, फाइव परसेंट प्लस माइनस, और दो सौ बीस के केस में करेंगे तो दो सौ बीस के केस में सबसे पहले इसका पाँच परसेंट निकालिएगा तो ग्यारह आ जाएगा, और एक बार ग्यारह को प्लस करना है, एक बार माइनस करना है, यानी इस कंडीशन में देखेंगे तो इसकी वोल्ट रेजिस्टेंस वैल्यू दो सौ इकतीस अपर साइड में और दो सौ नौ लोअर साइड में, ये दोनों हो सकता है इसकी वैल्यू। और इसी से प्रश्न पूछ दिया जाता है आपको कि टॉलरेंस के अनुसार इसकी वैल्यू क्या होगी। उसके बाद अगला है एक ideal resistance power dissipation of carbon resistance. एक आदर्श रजिस्टर है जिसमें पावर डिस्पेशन और उसकी रेटिंग रेजिस्टेंस रेटिंग क्या हो सकती है। तो सबसे पहले हमने कार्बन के बारे में क्या पढ़ा था, हमने जब कार्बन रजिस्टर की बात किया था तो कार्बन में हमने पढ़ा था कि इसकी पावर रेटिंग बहुत कम होती है, दो वाट से ज़्यादा नहीं होती है, और रेजिस्टेंस कितनी भी हो सकती है, वन पॉइंट टेन ओम से लेके थर्टी मेगा ओम तक। तो यहाँ पे आप देख लिख सकते हैं पावर रेटिंग, तो एक वाट यहाँ पे है, यहाँ दस वाट है, यहाँ बीस वाट है, यहाँ पाँच वाट है। तो ये सारे वायर वाइंड के लिए अप्लीकेबल हो जाएगा और पहली कंडीशन हमारा दोनों मैच कर रहा है वायर वाइंड के लिए। तो ये आपका प्रश्न है। उसके बाद अगला प्रश्न है थ्री नंबर, जिसमें सौ ओम का रजिस्टर है और बीस परसेंट टॉलरेंस दिया हुआ है, तो एक्चुअल वैल्यू अपर साइड में क्या हो सकता है। तो यहाँ ध्यान दीजिएगा बीस परसेंट है तो यानी सौ का बीस परसेंट कितना होगा, बीस, और सौ से इसे अगर जोड़ देंगे तो एक सौ बीस मैक्सिमम अपर साइड में हो सकता है इसका रेजिस्टेंस का वैल्यू, जो आपके डी ऑप्शन में अवेलेबल है। उसके बाद देख सकते हैं प्रश्न संख्या फोर है रेजिस्टेंस का colour coding से। तो colour coding में आप बिल्कुल सिंपल से देखना है, येलो, वायलेट, ऑरेंज और लास्ट में सिल्वर है। तो सिल्वर का सबसे पहले टेन परसेंट होता है, ये पता है जो हमने पहले यहाँ पे कर रखा है कि सिल्वर के लिए अगर फोर्थ बैंड में है उसे टेन परसेंट टॉलरेंस है। और यहाँ पे पूरी कंडीशन देख सकते हैं, पहले येलो है तो येलो के लिए हमने डिनोट कर रखा था फोर, देख सकते हैं येलो का फर्स्ट बैंड में है तो क्या है वैल्यू फोर है, तो हम इसके लिए फोर लिख देंगे यहाँ पे। और उसके बाद वायलेट के लिए अगर देखना चाहेंगे तो वायलेट के लिए यहाँ पे क्या था हमारे पास सेवन, तो वायलेट के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं फोर के बाद सेवन। और उसके बाद अगर देखना चाहें तीसरा बैंड क्या है ऑरेंज, तो तीसरा बैंड अगर ऑरेंज है तो आपका ऑरेंज के लिए तीसरे बैंड में क्या है मल्टीप्लायर ऑरेंज है सॉरी, तो टेन के पावर थ्री, तो यहाँ पे आप टेन के पावर थ्री लिख सकते हैं। और इसे अगर आप सिंपल वे में लिखेंगे तो सैंतालीस जीरो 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 यानी सैंतालीस हजार ओम और टेन परसेंट टॉलरेंस, वो किस में ऑप्शन में है आपके डी में अवेलेबल है। इस तरह से अगला हम प्रश्न की बात करेंगे तो अगला था if open resistance check in ohm meter. तो देखिए रेजिस्टेंस को चेक करने के लिए एक और सवाल मिल गया, अगर रेजिस्टेंस आपको चेक करना है तो किसे करना है, ओम मीटर से करना होता है, और इसकी रीडिंग पढ़नी है तो ओपन रेजिस्टेंस क्या होगी। तो कई लोग जीरो करके आते हैं, ध्यान दीजिएगा जीरो आपका तभी आ सकता है जब मल्टीमीटर से यूज करेंगे। मल्टीमीटर यूज करेंगे तो ये कंटिन्यूटी में जीरो आएगा, लेकिन अगर आप ओम मीटर यूज करेंगे तो ये इन्फिनिटी आएगा, यानी राइट आंसर होगा अनंत।
जब ओपन रेजिस्टेंस को ओम मीटर से चेक करेंगे तो अनंत रेजिस्टेंस आएगा। उसके बाद हम सारे टॉपिक को एक एक करके कंप्लीट यहाँ कर लिए, लेकिन यहाँ पे प्रश्न कहाँ से आता है ये आपको देखना है। तो सबसे पहले colour coding का टॉलरेंस से आता है, टॉलरेंस बहुत इंपॉर्टेंट है, उसकी वैल्यू से आती है। और तीसरा प्रश्न आता है करंट से, जो ह्यूमन के लिए एप्लीकेबल होता है, मानव शरीर का करंट क्या होता है, रेटिंग क्या होती है, इससे आता है। मैक्सिमम प्रश्न यहीं से आते हैं। Thank you, धन्यवाद। अठारह मिनट।